lahsun की फसल में काली मस्सी का प्रकोप और नियंत्रण। काली मस्सी फसलों में लगने वाला एक प्रकार का रोग है। दिन में गर्मी, रात में सर्दी और नमी वाले मौसम में काली मस्सी का प्रकोप रबी सीजन की हर फसल पर दिखाई देता है। इसके असर में आने के बाद पौधे सूर्य की रोशनी में फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया नहीं कर पाते, जिससे भोजन नहीं बनता। नतीजतन पौधे की बढ़वार रुक जाती है। धीरे धीरे पौधा पीला पड़कर नष्ट हो जाता है। समय रहते देखरेख नहीं होने की दशा में पौधा व फसल चौपट हो जाती है। रोग के लक्षण। बीमारी की प्रारंभिक अवस्था में पत्तियों पर पीले फीके धब्बे दिखाई देते हैं, जिससे पौधों की वृद्धि रुक जाती है। बीमारी उग्र होने पर पत्तियों की सतह पर भूरी बैंगनी, ग्रे पर्पल रंग की अस्पष्ट वृद्धि दिखाई देती है। पत्तियां पीली पड़कर सूखने लगती हैं। lahsun की फसल में काली मस्सी का नियंत्रण। संक्रमित पौध सामग्री का प्रयोग नहीं करना चाहिए तथा खेत में पड़े संक्रमित फसल अवशेष को खेत से बाहर ले जाकर नष्ट कर देना चाहिए। फसल चक्र अपनाने से इस बीमारी को कम किया जा सकता है। जैविक नियंत्रण के लिए फसल लगाने के पूर्व 5 किलोग्राम ट्राइकोडर्मा विरिडी और 5 किलोग्राम स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस नामक फफूंद को वर्मी कंपोस्ट में मिलाकर या गोबर की खाद में मिलाकर डालना चाहिए।
downy mildew, काली मस्सी की रोकथाम के लिए मेटालेक्सिल 35 प्रतिशत डब्ल्यू एस पाँच सौ ग्राम प्रति हेक्टेयर या मेटालेक्सिल 8 प्रतिशत प्लस मेनकोजेब चौंसठ डब्ल्यू पी एक किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से दवा का छिड़काव करना चाहिए। lahsun में काली मस्सी की रोकथाम के लिए आप द नेचुरल वर्ल्ड का नेचुरल क्योर जैविक फफूंदनाशक का चार एम एल प्रति लीटर पानी की दर से छिड़काव कर सकते हैं।
यदि आपको यह जानकारी उपयोगी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।